है एलो फ्रेंड्स बेल कम टू माई चैनल जैसा कि मैंने आपको अपने वीडियो में बताया था कि मैं आपको क्रेशुला के लाफ के बारे में बताऊंगी तो आज मैं आपको बताती हूँ कि पौधे को लगाने से क्या लाफ होता है क्रेसुला प्लांट को हिंदी में पुलाव का पौधा कहा जाता है और इसे जेड प्लांट भी कहा जाता है हमारी धर्ती पर कई ऐसे पौधे हैं जो सौस्ते के लिए फाइदे मंद है इसकी अलावा वास्तु के हिसाब से भी बहुत काम के है जैसे कि तुलसी पीपल आमला आधी पौधे की पूझा करना सास्त्रों में बहुत सुभ माना गया है इनकी पूझा करने से इन्हें घर में रखने से कई तरह के फाइदे होते हैं इसी तरह एक पौधा है क्रेसुला का पौधा तो आईए जानते हैं क्रेसुले के पौधे से जुड़े रहस्यों के बारे में क्रेसुले एक बहुत ही मुलायम और फैलावदार पौधा है जिसकी पत्तियां चौड़ी होती है इनकी पत्तियों का रंग हरप और पीला मिस्रित होता है आप देख रहे हैं पौधा क्रेसुला का इनकी पत्तियां हरे भी और पीले हरा पीला दोनों मिस्रित होता है क्रेसुला का पौधा घर के प्रवेश दौर दाहिनी दिसा में रखना चाहिए इसका पौधा घर के प्रवेश के दौर जैसे ही जाते हैं आप प्रवेश दौर में दाहिनी और रखना चाहिए जहां से सूरी की रोशनी इस पर पड़े क्रेशुला का पौधा सकर आत्म कुर्जा को प्रवेश देता है इस पौधे को घर में रखने से धन में वृद्धी होती है पैसो के लिए क्रेशुला का पौधा बहुत अच्छा माना गया है या पौधा धन आपके घर की ओर खीशता है ये पौधा धन को आपके घर की ओर खीशता है अगर आपके घर में धन नहीं रुकता है या रहता है और आते ही चला जाता है तो आप इस पौधे को घर में रखें आपको बहुत फाइदा मिलेगा कहा जाता है कि इस पौधे को लगाने के बाद आपको धन प्राप्ति के नए नए औसर मिलेंगे और आपका मन भी खुश रहेगा कई लोगों ने इस पौधे को घर में लगा कर इसके फाइदे देखे हैं अगर आप भी धन की समस्या से परसान है तो एक बार इस पौधे को घर में ज़रूर लगाएं तो आपने देखा क्रेशुले के लाव क्रेशुला लगाना कितना लाव होता है आप ज़रूर लगाईए इस पौधे को मैंने भी लगा रखा है ये देखिए क्रेशुला का पौधा तो आप भी इस पौधे को अपने घर में लगाईए और धन की समयस्या से छुटकारा पाईए तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में प्लीज माई चैनल सब्सक्राइब सेयर करिए कमेंट्स करिए कमेंट्स करके जरूर बताईएगा आपने पौधा लगाया या नहीं थैंक यू